नमस्कार, आप देख रहे हैं LokmatHindi का स्पेशल शो एक्सपर्ट टॉक और मैं हूं आपके साथ विशाल शर्मा। देखिए, भारत और कनाडा के रिश्ते जो हैं एक बार फिर से डिरेल हुए हैं। दोनों देश के बीच राजनयिक यानी कि डिप्लोमेटिक जो तनाव है वो बढ़ता चला जा रहा है। दोनों ही देशों ने अपने अपने डिप्लोमेट्स को वापस जाने को कह दिया है। अब बड़ा सवाल यही है कि आखिर सोमवार को ऐसा क्या हुआ जिससे भारत और कनाडा के बीच जबरदस्त तनाव बढ़ गया। इसी पूरे मुद्दे पर बात करने के लिए आज हमारे साथ जितेंद्र कुमार त्रिपाठी सर जुड़े हुए हैं। सर फॉर्मर एम्बेसडर रह चुके हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, और जो भारत कनाडा के रिश्ते कैसे हैं, क्यों बिगड़े ये रिश्ते, और तो और now what is the way forward, यानी कहा जाए आसान भाषा में कि अब आगे की राह क्या होगी, इसको आसान भाषा में समझेंगे सर से। तो सबसे पहले जितेंद्र सर, आपका LokmatHindi के इस प्लेटफॉर्म पर बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सर, पहला रिएक्शन आपसे लेना चाहेंगे कि बीते साल देखिए जून में कनाडाई नागरिक जो हैं Hardeep Singh Nijjar की हत्या के बाद Justin Trudeau ने भारत की ओर उंगली उठाई थी। अब भारत ने उन आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया था और उसके बाद देखिए दोनों देशों ने एक दूसरे के डिप्लोमेट्स को अब देश छोड़ने को कह दिया है। पूरे मामले को आपसे आसान भाषा में समझने की कोशिश करेंगे सर।
देखिए, मुझे ये लगता है हेमंत जी की कि कनाडियन सरकार का या Justin Trudeau का ये कदम जो है, ये सिर्फ इस चीज को दिखाता है कि किस तरह से कनाडा की सरकार बौखलाहट में है, वो किसी तरह से डेस्परेट है कि वो किसी तरह से अपनी सरकार को बचाएं। क्योंकि अगर आप ये देखें, अगले साल उनके यहाँ बीस तारीख को इलेक्शन, बीस अक्टूबर को इलेक्शन होने वाले हैं और अभी तीन सौ अड़तीस सदस्यीय संसद में, हाउस ऑफ कॉमन्स में कनाडा की एक सौ तिरपन सदस्यों के साथ Justin Trudeau की लिबरल पार्टी जो है अल्पमत में है, किसी पार्टी का बहुमत नहीं है।
जी। जी। जी।
इस पार्टी ने N D P, new democratic party, जो कि कनाडा में स्पेशली अल्बर्टा और दूसरे प्रांतों में बसे सिखों की, सिख खालिस्तानियों, आतंकवादियों, सिख अलगाववादियों की पार्टी है, उससे समर्थन लिया है, क्योंकि उनके पच्चीस सदस्य हैं, तो एक सौ तिरपन और पच्चीस मिला के एक सौ अठहत्तर हो जाते हैं, जो कि just above the majority mark है।
जी। जी।
और आपने देखा होगा कि उन उनके वजह से ही Justin Trudeau किसी भी तरह का कोई भी एक्शन लेने में हिचकिचाते हैं।
जी।
Nijjar जो था, Nijjar खुद ही एक आतंकवादी था, यहाँ से वो प्लम्बर के तौर पे गया था, कोई उसकी क्वालिफिकेशन नहीं थी, और वहाँ अभी भी वो सिर्फ कनाडियन परमानेंट रेजिडेंस पे रह रहा था, जबकि Justin Trudeau ये गलत बात कहते हैं कि वो कनाडियन सिटीजन था, तो सिटीजन तो था ही नहीं, सिटीजनशिप मिली ही नहीं थी।
जी
दूसरी चीज, वो आतंकवादी था, उसके और उसके साथ और कई आतंकवादियों के खिलाफ भारत सरकार ने कनाडा सरकार को डोजियर दिए, कई बार दिए, और ये प्रार्थना की, अनुरोध किया कि उनको भारत प्रत्यावर्तित किया जाए, लेकिन कनाडियन सरकार ह्यूमन राइट्स के नाम पर वो ये नहीं करती।
जी जी।
अब अगर Nijjar की हत्या हो जाती है तो कनाडा की सरकार बिना किसी सबूत के, बिना किसी पुख्ता सबूत के, उन्होंने पहले भी कहा कि नहीं भारतीय एजेंसियां इन्वॉल्व हैं, फिर उसके बाद चेक रिपब्लिक में रहने वाले किसी गुप्ता को उन्होंने गिरफ्तार कर लिया और ये कहा कि नहीं ये इसमें इन्वॉल्व है, इसको भारत की एजेंसीज ने कहा था।
जी
और अब सबसे ज़्यादा बेवकूफ़ाना बात यह है, हंसने योग्य हास्यास्पद बात यह है कि कनाडा की सरकार ने कहा है कि नहीं वो भारतीय उच्चायोग उच्चायुक्त इसमें इन्वॉल्व। सबसे बड़ी बात तो ये कि आपके पास कोई किसी का कोई पुख्ता सबूत नहीं है। दूसरी चीज़ ये कि कि अगर जनरली किसी भी कोई भारत का तो कोई भी उच्चायोग या कोई भी दूतावास का कर्मचारी ऐसी चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं होता है।
जी।
अगर किसी और देश का भी कोई इन्वॉल्व होता है तो वो छोटे लेवल पे इन्वॉल्व होता है, वो हाई कमिश्नर या एम्बेसडर के लेवल पे नहीं इन्वॉल्व होता।
जी। जी।
लेकिन उनका ये कहना, ये तो बड़े ताज्जुब की बात है और हास्यास्पद है। मैं उच्चायोग प्रणव वर्मा जी को जानता हूँ, बहुत ही शरीफ और बहुत ही सुलझे हुए इंसान है, वो तो ऐसा खैर कभी सोच भी नहीं सकते।
जी। सर।
लेकिन अब इसी से इनकी बौखलाहट जाहिर हो जाती है कि कल तक ये कह रहे थे और आज कहने लगे कि लॉरेंस बिश्नोई को, जो कि भगोड़ा था, उसको भारत सरकार ने हायर किया। अरे लॉरेंस बिश्नोई के खिलाफ तो आपके यहाँ कितने डोजियर दिए गए हैं, अब हम तो उसको वापस भेजने की आपसे मांग कर रहे हैं ताकि मुकदमा चला के उसे सजा दे, और आप अब ये कह रहे हैं कि हमने उसको इसलिए भेजा है।
जी।
अगर ऐसा है तो आप उसको भेजिए, पहले हम सजा दे के दिखा देते हैं। लेकिन कैनेडियन सरकार वो नहीं कर रही।
जी।
कैनेडियन सरकार बिल्कुल एक ऐसे मोड में आ गई है कि किसी तरह अपनी सरकार बचाएं, नहीं तो ब्लैक, उसी के लिए वो ब्लैकमेल हो रहे हैं न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी के सदस्यों के द्वारा।
जितेंद्र सर, किसी भी पश्चिमी देश के साथ हमारे जो रिश्ते इतने खराब नहीं हुए थे जितना अब कनाडा के साथ हो गया है। देखिए, जो खटास पैदा हुई है, देखिए सोवियत यूनियन के विघटन यानी जो डिसइंटीग्रेशन हुआ था उसके बाद हम किसी भी पश्चिमी देश के साथ जो भारत के संबंध थे इतने खराब नहीं हुए थे। कोल्ड वार के समय को भी मैं दोहराना चाहूंगा सर, बेहतर तो आप बताइएगा। अमेरिका की अगुवाई में जो जितने भी पश्चिमी देश थे उनके साथ रिश्ते जो थे हमने सुधारे थे, धीरे धीरे एक हम लोगों ने अच्छी मुकम्मल मार्केट बना ली थी, इकोनॉमी बनाने की भी दिशा में हम लोग आगे बढ़ रहे थे। और इसके अलावा सर जी सेवन और नेटो जो देश हैं उसके साथ भी हम लोग आर्थिक कहिए, व्यापारिक कहिए और राजनीतिक रिश्ते सुधारने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन फिर ये बड़ा सवाल उठता है कि क्या इस रिश्ते जो खटास आएंगी उससे कुछ और तो दिक्कतें नहीं आएंगी?
नहीं, देखिए, मेरे ख्याल से रिश्तों में जो खटास आएगी, सबसे पहली बात तो ये, मैं आप, मैं आपकी बात का पूरा समर्थन करता हूँ कि कनाडा को छोड़ करके बाकी किसी भी पश्चिमी देश के साथ हमारे रिश्ते इतने खराब नहीं रहे।
सर सर।
और उसका कारण शायद यही रहा है कि कनाडा ही एक देश है जिसने सिख आतंकवादियों को बड़ी मात्रा में पनाह दी और उनको ह्यूमन राइट्स के नाम पे उनको वहाँ वोट देने का अधिकार उन्नीस सौ सैंतालीस से मिला और अब उसका परिणाम वो भोग रहे हैं कि उनके द्वारा ब्लैकमेल किए जा रहे हैं।
जी। जी।
कनाडा के साथ इसलिए भी हमारे रिश्ते थोड़े से खराब हुए कि कनाडा ही देखिए, उन्नीस उन्नीस सौ पचासी में, बीस जून उन्नीस सौ पचासी को कनाडा, तेईस जून उन्नीस सौ पचासी को कनाडा में एयर इंडिया के विमान कनिष्क का में विस्फोट होता है और सारे यात्री मारे जाते हैं।
जी। जी। जी।
हमने इसके बारे में डोजियर दिया कनाडा सरकार को, एक बार नहीं कई बार दिया और कई बार अनुरोध किया कि ये सिख सेपरेटिस्ट का काम है और ये ये लोग इन्वॉल्व हैं, आप इस पे कुछ काम कीजिए। लेकिन कनाडा सरकार ने ह्यूमन राइट्स के नाम पे उनको कुछ नहीं किया अभी तक।
जी।
और याद रहे कि उस वक्त भी जिस जो सरकार थी उसके प्रधानमंत्री थे पियरे ट्रूडो, जो कि अब वर्तमान प्रधानमंत्री Justin Trudeau के पिता थे।
पिता थे। जी।
तो वहां से रिश्ते खराब होना शुरू हुए। कनाडा बीच में ठीक रहा क्योंकि कनाडा स्टूडेंट्स के लिए कनाडा पढ़ने लिखने, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन और अमेरिका के बाद कनाडा और ऑस्ट्रेलिया काफ़ी सस्ते डेस्टिनेशन माने जाते हैं हायर एजुकेशन की फीस के लिए।
जी। जी।
तो इंडियंस वहाँ जाते थे, कनाडा जाते थे। लेकिन अभी क्या, अभी देखिए कनाडा में सत्तर लाख एशियन अप्रवासी हैं।
जी।
सत्तर लाख में से सोलह लाख से ज़्यादा हिंदुस्तान से गए हुए हैं।
जी।
और उसमें एक अंदाज़ा है कि बारह लाख के करीब तो सिख।
जी।
उनमें से कुछ सिख जो हैं वो आतंकवादी है। मैं नहीं कहता सभी है, सभी नहीं है, ज़्यादातर नहीं है, कुछ आतंकवादी हैं।
जी।
और उन लेकिन उन आतंकवादी सिखों ने एक तरह से सिख कम्युनिटी को हाईजैक कर रखा है।
जी। जी।
तो इसलिए कनाडा के साथ रिश्ते खराब हुए। और पिछले साल भी Justin Trudeau ने बिना जाने समझे एक आरोप लगा दिया कि भारत सरकार का इसमें इन्वॉल्वमेंट हो सकता है। अरे ये आरोप आप किसी भी दूसरे देश पे ऐसे लगाने से पहले कुछ सोचते तो। अमेरिका अमेरिका में भी आतंकवादी कुछ हैं, जैसे पन्नू वगैरह हैं, अमेरिका में है, फ्रांस में भी हो सकता है, ब्रिटेन में भी है।
जी। जी।
ले और ये सब देश जो हैं, ये सब देश लेकिन आतंकवाद के नाम पे हमारे ऊपर कोई ऐसे ही आरोप नहीं लगाते।
जी।
और कनाडा ने इसलिए भी कनाडा के साथ रिश्ते खराब हुए कि आप देखिए, आतंक के भारतीय उच्चायोग और भारतीय उप उच्चायोग की बिल्डिंगों पे पिछले दो साल में हमले किए गए, झंडे जलाए गए और वहां पे तोड़फोड़ की।
जी। जी सर।
मैं ये कहता हूं कि जिनेवा कन्वेंशन के हिसाब से किसी भी देश के राजनयिक दूतावास या राजनीतिक एस्टेब्लिशमेंट पर या डिप्लोमेट्स पर आपका कानून नहीं लागू होता एक, और उन आप उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी होस्ट कंट्री की होती है जिसके यहाँ वो एम्बेसी होती है।
जी। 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 जी।
तो ये कनाडा की गवर्नमेंट की जिम्मेदारी थी कि उसकी सुरक्षा बहाल करती, लेकिन कनाडा गवर्नमेंट इसमें पूरी तरह असफल रही, जानबूझ के निष्क्रिय रही।
जी।
और इसके साथ ही आप मान लिया आप जिनेवा कन्वेंशन को नहीं मानते पूरा, आप यहाँ कैनेडियन क्रिमिनल कोड की धारा चार सौ बत्तीस के अनुसार किसी भी इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड पर्सन या ऑर्गेनाइजेशन की प्रॉपर्टी को डैमेज करना एक दंडनीय अपराध है और ऐसे व्यक्ति को ज्यादा से ज्यादा चौदह साल तक की सजा हो सकती है।
जी। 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 जी।
अब हम ये कह सकते हैं कि भाई किसने किया ये कैसे पता, वो हो सकता था, लेकिन जिन्होंने किया खालिस्तानी संगठनों ने, उन्हें बाकायदे उसके बाद पोस्टर लगाए, जिम्मेदारी ली और ये कहा कि हम आगे भी ऐसे ही करेंगे, और ये आह्वान किया सिख कम्युनिटी का कि उनके साथ ऐसे बर्ताव किया जाए और तोड़फोड़ किया जाए।
सर। जी।
इससे ज्यादा आपको क्या सबूत चाहिए?
जी।
लेकिन फिर भी आप अपनी न्याय संहिता का, अपनी दंड संहिता का भी नहीं पालन कर रहे हैं, तो इससे ज्यादा दोगली राजनीति, दोगला स्टैंड किसका हो?
जी। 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 अब सर, इस पूरे प्रकरण में एक पर्सन्स ऑफ इंटरेस्ट का मामला सामने आ रहा है। देखिए, एक दूसरे के राजनयिकों को निकालने का फैसला तब सामने आया है जितेंद्र सर, जब Nijjar हत्या मामले में कनाडा ने भारतीय राजनयिकों को, उच्चायोग के दूसरे अधिकारियों को कहा कि पर्सन्स ऑफ इंटरेस्ट है, ये बताया गया। क्योंकि हम आम भाषा में लोगों को समझा रहे हैं सर, इस पूरे मुद्दे को आपसे समझना चाहेंगे सर, आप एम्बेसडर भी रह चुके हैं सर, ये पर्सन्स ऑफ इंटरेस्ट होता क्या है?
नहीं, ये वैसे तो डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में ये कोई चीज नहीं है, लेकिन कैनेडियन लैंग्वेज में ये है।
सर। जी।
पर्सन ऑफ इंटरेस्ट का मतलब एक आदमी जिसका कि कोई हित हो किसी काम करने में, उसको फायदा होता हो।
सर।
तो हमारे डिप्लोमेट ऐसा कोई काम क्यों करेंगे जानबूझ करके जिसमें उनको फायदे के बजाय नुकसान होगा, जिसमें उनको इसके बजाय इसके बजाय मतलब बदनामी उठानी पड़े।
जी।
हमारे डिप्लोमेट तो इसीलिए हमें करना होता तो हमारी ये आप निश्चित रहिए कि हमारी एजेंसी जितनी सक्षम है कि हमें करना होता तो हम बहुत कुछ कर देते, लेकिन हम नहीं करते, हम डोजियर देते।
जी। जी।
हम डोजियर देते हैं, हम चिट्ठी लिखते हैं, हम अनुरोध करते हैं कि भाई ये डोजियर है, ये सबूत है, आप इसके पास जाके काम कीजिए। अगर हमें करना होता तो हम बहुत कुछ कर देते, लेकिन हम पाकिस्तान में उदाहरण लीजिए, दाऊद इब्राहिम को कभी का एलिमिनेट कर सकते थे, लेकिन हमने नहीं किया।
जी।
हमने डोजियर दिया, हमने कहा ये इस जगह रहा रह रहा है, हाँ, क्लिफ्टन स्ट्रीट में, क्लिफ्टन इलाके में, इस जगह मकान नंबर में रह रहा है कराची, इतना तक हमने किया। तो हम तो सबूत देते हैं, लेकिन अगर आप उस सबूत को मानने से ही इनकार कर दें तो फिर कोई रास्ता नहीं बचता। और अगर ये है अमेरिका कनाडा के साथ, अमेरिका में भी देखिए पन्नू है, लेकिन अमेरिका ने कहा है कि हम सिर्फ एक इंसिडेंट से हम भारत के साथ अपने रिश्ते नहीं खराब कर सकते, क्योंकि अमेरिका भी जानता है हम तो कुछ करते नहीं, अमेरिका तो दिन दहाड़े दूसरे देशों में जाकर के ओसामा बिन लादेन को मरवा डालता है, गद्दाफी को मरवा डालता है, उसको मरवा डालता है, सद्दाम हुसैन को मरवा डालता है।
जी। जी। जी।
अमेरिका तो खुलेआम ये करता है, अमेरिका को कोई ये नहीं करता, हम करते भी नहीं तो भी बदनाम हो रहा है।
जी। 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 जी।
तो ये बात है।
जी। जितेंद्र सर, अगला सवाल मेरे मन में आ रहा है कि कैसे सबूत भारत को दिए, जैसे कि आपने आपने कहा भी कि सबूत हम लोग पेश करते हैं उसको कोई मानता नहीं, उसके सबूत को हम नहीं पेश मान, ये पूरा मामला होता क्या है सर? सबूत सबूत का जो खेल चल रहा है ये क्या होता है सर?
देखिए, ऐसा है कि जब भारत के खिलाफ किसी कार्रवाई की सूचना मिलती है तो भारतीय एजेंसियां, पुलिस, सी I D, I B वगैरह वगैरह इसकी छानबीन करती है, लिंक निकालती है कि किसको कहाँ से कहाँ तक लिंक दिया गया और कैसे ये हुआ, और उसके आधार पर और जांच पड़ताल की जाती है, जिससे पता लगता है कि हाँ भाई ये ये व्यक्ति यहाँ से यहाँ आया, इसने इससे ऐसे बात की, ऐसे हुआ, सारा वो लिंक दिखाया जाता है और उसी को हम कहते हैं कि कंक्लूसिव सबूत हम देते हैं।
जी। सर।
लेकिन अब वही चीज़ है कि कंक्लूसिव सबूत देने के बावजूद अगर कोई मानता नहीं,
जी।
वो कहता नहीं ह्यूमन राइट्स की बात, तो ह्यूमन राइट्स की बात भी एक तरफा नहीं है।
जी। सर।
हाँ, तो ये ये जो है ये ये लोग हमारे सबूत देने के बावजूद भी उस चीज को नहीं मानते, मानने से साफ इनकार कर देता है अगर कोई बिना जांच पड़ताल के, तो क्या कहा।
जी। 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 सर, अब आते हैं इंडिया कनाडा के बीच जो बायलैटरल ट्रेड है। कहा जा रहा है कि कनाडा के पेंशन फंड्स ने अब भारत में छह लाख करोड़ रुपए से ज्यादा इन्वेस्ट किया है। अड़सठ हजार करोड़ के आसपास का पूरा कारोबार है। कनाडा में भी सर कई भारतीय कंपनियां हैं, जैसे I T कंपनियां देखिए, सॉफ्टवेयर देखिए, स्टील, नेचुरल रिसोर्सेज, बैंकिंग जैसे कई सेक्टर्स वहां काम कर रहे हैं। इसके अलावा छह सौ से ज्यादा कनाडाई कंपनियां जो हैं वो भारत में कारोबार कर रही हैं। अब हम आपसे समझना चाहेंगे सर कि क्या इस कारोबार पर, इस बायलैटरल ट्रेड पर कुछ असर पड़ सकता है या नहीं?
देखिए, कारोबार पर असर कोई बहुत ज़्यादा नहीं पड़ेगा अनलेस कि कनाडियन गवर्नमेंट कुछ और ऐसे बेवकूफ़ी भरे कदम उठा ले, क्योंकि भारत और कनाडा के बीच में जो व्यापार है, मेरी जानकारी के हिसाब से दो हज़ार तेईस चौबीस में, बल्कि जो जानकारी उपलब्ध है Ministry of Trade and Commerce की इंडस्ट्री की वेबसाइट पे, उसके हिसाब से द्विपक्षीय व्यापार जो है पिछले वित्त वर्ष में जो है वो आठ दशमलव तीन नौ अरब डॉलर था।
जी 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 सर जी जी
मतलब उसको आप वो कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, चौंसठ छः लाख चालीस हजार, चौंसठ चौंसठ अरब, अ, नहीं, छः छः दशमलव छः दशमलव चार खरब डॉलर हो जाएगा।
जी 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 जी
तो ये कोई बहुत ज़्यादा नहीं, ये देखते हुए कि आठ सौ कंपनियां वहाँ की और हमारी कई बड़ी कंपनियां वहाँ काम कर रही हैं और वहाँ की यहाँ काम कर रही हैं, ये देखते हुए कोई ज़्यादा नहीं है।
जी जी
ये ये फिगर जो है ये आठ दशमलव तीन नौ अरब डॉलर के बजाय ये मेरे ख्याल से कम से कम पंद्रह अरब पंद्रह सोलह अरब डॉलर होनी चाहिए थी।
जी जी
कनाडा के बगल में ही अमेरिका है, अमेरिका के साथ हमारा व्यापार एक सौ तीस अरब डॉलर का है,
जी
लेकिन इनके साथ हमारा सिर्फ साढ़े आठ भी नहीं पहुंचा, आठ पॉइंट तीन नौ है।
जी
तो इसी से लगता है कि जितना पोटेंशियल है उससे उतना तो हो ही नहीं रहा है। और अगर उसमें भी कनाडा की सरकार इस तरह से कार्रवाई करती रही तो मेरे ख्याल से ये व्यापार भी कम हो जाएगा।
जी
और एक चीज इसके साथ ये भी है, इससे कनाडा को भी घाटा होगा, इसलिए कनाडा को घाटा होगा कि हमारे विश्व के साथ होने वाले टोटल व्यापार की तुलना में ये व्यापार बहुत कम है।
प्लीज सर।
ये व्यापार हमारे बांग्लादेश और नेपाल के साथ होने वाले द्विपक्षीय व्यापार से भी कम है।
जी जी
ये व्यापार हमारे आ, उनके साथ होने वाले, श्रीलंका के साथ होने वाले व्यापार से भी कम है, जबकि कनाडा इतना बड़ा, इतना डेवलप्ड कंट्री।
जी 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 जी
और एक चीज ये कि कनाडा जान कनाडा में सबसे ज्यादा भारतीय कनाडा में जाते हैं।
जी
सत्तर लाख कनाडा सत्तर लाख एशियन जो कनाडा में रह रहे हैं, उसमें सोलह लाख से ज्यादा भारतीय हैं और उसमें से भी काफी ज्यादा छात्र हैं।
जी जी
और ये जो फ्लोटिंग पॉपुलेशन छात्र की होती है इसलिए जाती है कि वहाँ फीस सस्ती है।
जी
अब अगर कना और ये भारतीयों द्वारा मिलने वाली फीस कनाडा के राजस्व में बहुत का बहुत बड़ा हिस्सा है।
जी जी
अगर कनाडा ऐसा कर देता है और भारत भारत से कनाडा जाने वालों में कमी आती है तो कनाडा की वित्त व्यवस्था पर इसका बुरा असर भी पड़ेगा।
जी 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 जितेंद्र सर, दर्शकों को बता दूं कि भारत कनाडा के बीच क्या क्या इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता है। देखिए, पहले एक्सपोर्ट की बात करें तो कनाडा को भारत के रत्न चाहिए, आभूषण चाहिए, कीमती पत्थर चाहिए, फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स, रेडीमेड कपड़े जो होते हैं, रेडीमेड कपड़े वो, mechanical appliances, organic chemicals, light engineering का जो सामान है, आयरन, स्टील, ये सामान जो है कनाडा जो है वो भारत से ले जाता है। वहीं दूसरी ओर अगर कनाडा से बात करें, कनाडा से यानी इंपोर्ट की बात करें तो अखबारी कागज हो गया, लकड़ी का गूदा हो गया, एस्बेस्टस हो गया, पोटैश हो गया, आयरन स्क्रैप हो गया, तांबा, मिनरल्स और इंडस्ट्रियल केमिकल्स शामिल होते हैं। यानी अच्छा खासा इंपोर्ट एक्सपोर्ट वाला मामला होता है। इसके साथ ही अगला सवाल जितेंद्र सर मेरे मन में आ रहा है कि क्या सुधरेंगे सर दोनों देशों के रिश्ते?
देखिए, ये अगर मैं ये कहता हूँ इस राइडर के साथ कि अगर कनाडियन सरकार या कनाडियन प्रधानमंत्री का यही रुख रहा बरकरार, तो मेरे ख्याल से अगले साल अक्टूबर तक, एक साल तक तो सुधरने की कोई गुंजाइश नहीं है।
सर? जी।
हाँ, अगर उनके रुख में नरमी आई या अगले साल दूसरी पार्टी कोई पावर में आई, जिसकी की उम्मीद है क्योंकि ये ऑलमोस्ट ये अपनी मेजॉरिटी लूज कर चुके हैं, तो उस उस दिशा में, उस दशा में भारत सरकार के साथ कनाडा के रिश्ते सुधर सकते हैं।
जी। जी।
क्योंकि आपको आपने जैसे देखा कि जब भी लिबरल पार्टी की सरकार वहाँ रही कनाडा में, कनाडा के साथ रिश्ते हमारे खराब हुए, चाहे वहाँ पर पियरे ट्रूडो, Justin Trudeau के फादर की सरकार उन्नीस सौ अस्सी के दशक में रही या अभी उनके बेटे Justin Trudeau की सरकार रही, तभी भी रिश्ते खराब हुए हैं।
जी। जी।
तो ये सरकार अगर अपने रुख में परिवर्तन नहीं करती है सकारात्मक, तो रिश्ते ऐसे ही बने रहेंगे और इसका परिणाम जितना भारत को खिलाफ जाएगा उससे ज़्यादा कनाडा के खिलाफ जाएगा।
जी। जी। जी जी जी। अब अंतिम सवाल सर, क्योंकि शो को हम लोग वाइंड अप करेंगे, जितेंद्र सर, भारत के लिए आगे क्या रास्ता बच रहा है, यानी what is the way forward?
देखिए, भारत के लिए हेमंत जी रास्ता सीधा यही है कि भारत कनाडा से ये कहे, और भारत ने कहा भी है कि आप बिना सबूत के हमारे ऊपर ऐसे कोई इल्ज़ाम न लगाएं। अगर आप इल्ज़ाम लगाते हैं तो सबूत दीजिए। और आपने देखिए देखा कि क्या हुआ था पिछले साल जब Trudeau ने ऐसा कुछ किया था, तो हमने साफ साफ कहा था कि ठीक है, डिप्लोमे हम दोनों इंटरनेशनल कन्वेंशन के या इंटरनेशनल रेसिप्रोसिटी जिसको कहते हैं, उसके तहत हमारे जितने राज जितने राजनयिक आपके देश में हैं उतने ही आपके राजनयिक हमारे देश में होने चाहिए।
Sir.
परिणाम क्या हुआ, भारत के इक्कीस राजनयिक थे कनाडा में और कनाडा के अस्सी।
जी।
कनाडा ने बड़ा हल्ला गुल्ला करना शुरू किया। हमने कहा नहीं, आप बाकी साठ को निकालिए, उनसठ को आप निकालिए, क्योंकि हम बराबरी पे चाहते हैं।
जी।
इसीलिए आप इस बार जब हमने अपने राजदूत को वापस बुला लिया अपने उच्चायुक्त को, और हमने इनके छह को और निकाल दिया है, तो अब ये रिश्ते जो हैं ये ये इस बात का संकेत है कि रिश्ते रिश्ते नीचे के स्तर पे जा रहे हैं, जैसे हमने पाकिस्तान के साथ किया।
जी। जी। जी।
और अगला सबसे बड़ा तो कदम ये होगा कि डिप्लोमेटिक रिश्ते खत्म कर दिए जाएं, लेकिन वो बहुत कम होता है, क्योंकि दोनों जगह लोकतंत्र है, वहाँ भले ही लड़खड़ा रहा हो।
जी जी
तो अब भारत सरकार का यही कदम होगा कि भारत सरकार कनाडा से कहे कि या तो आप सबूत दीजिए या अपने बयान वापस लीजिए और बेतुकी की ऐसी बातें कहना बंद कीजिए।
जी जितेंद्र सर, अब चूंकि शो को वाइंड अप कर रहे हैं तो आपका कोई कंक्लूडिंग रिमार्क हो दोनों रिश्तों को लेकर तो प्लीज दीजिए, उसके बाद हम लोग शो को वाइंड अप कर देंगे।
देखिए, मेरा कंक्लूडिंग रिमार्क रिमार्क ये है हेमंत जी कि किन्हीं दोषों के दो देशों के बीच में रिश्ते सिर्फ उन देशों के बीच, देशों के पब्लिक के रिश्ते पे नहीं निर्भर करते, बल्कि उन देशों के नेताओं के रिश्तों पर भी निर्भर करते हैं।
जी।
और ये बड़ी दुखद बात है कि कि भारत के साथ कनाडा के मामले में कनाडा के नेताओं के, का रुख जो है वो बड़ा खराब रहा है।
जी।
आप खुद इसी से सोच सकते हैं कि चीन, कनाडा और पाकिस्तान, तीन को छोड़ करके भारतीय प्रधानमंत्री के या भारतीय नेताओं के रिश्ते और देशों से क्यों अच्छे?
सब जी।
अगर हमारे एक दो देशों के साथ रिश्ते अच्छे होते, बाकी के साथ खराब होते, तो हमें अपने गिरेबान में झांकने की जरूरत होती।
जरूरत होती।
लेकिन अगर हमारे ज्यादातर देशों के साथ रिश्ते और ज्यादातर देशों में प्रधानमंत्री की पॉपुलैरिटी ग्राफ ज्यादा है और इन्हीं एक दो देशों में नहीं है जहां की आतंकवाद का कुछ खतरा है, तो फिर रिश्ते खराब होने का कारण तो उन्हें खुद अपने दिल में झांक के देखना चाहिए।
सब बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती समय लोकमत हिंदी को दिया, हम आपके आभारी हैं। इसी तरह देश और दुनिया और बिजनेस जगत से जुड़ी तमाम ताजा तरीन खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Lokmat Hindi. Thank you so much Jitendra sir.